नमस्कार, आप देख रहे हैं 4PM, मैं हूं आपके साथ सिमरन। 18वीं लोकसभा के पहले सत्र की शुरुआत आज से हो चुकी है। संसद का ये सत्र 24 जून से शुरू होकर 3 जुलाई तक चलने वाला है और इन 10 दिनों के दौरान कल कुल 8 बैठकें होने वाली हैं। इस सत्र के दौरान आज और कल यानी कि 24 और 25 जून को नए सांसदों को लोकसभा सदस्य की शपथ दिलाई जाएगी। पीएम मोदी समेत कई सांसदों को आज प्रोटेम स्पीकर Bhartrihari Mahtab ने शपथ दिलाई। नए सांसदों के शपथ लेने का सिलसिला कल भी जारी रहेगा। इसके बाद 26 जून को नए लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव होना है, जिसको लेकर पिछले कुछ वक्त से काफी चर्चाएं भी चल रही हैं। वहीं 27 जून को राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को संबोधित करेंगी। इसके बाद राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर 28 जून को बहस शुरू होगी। वहीं 2 या 3 जुलाई को प्रधानमंत्री बहस का जवाब देंगे। इस बार संसद का ये पहला सत्र और बाकी पूरे समय ही संसद का माहौल पिछले 10 सालों के संसद के माहौल से अलग रहने वाला है, क्योंकि इस बार विपक्ष पिछली बार के मुकाबले काफी ज्यादा मजबूत है। इस बार विपक्ष किसी मुद्दे पर बायकॉट करने की बजाय बहस व हंगामा करेगा। इस बार विपक्ष सरकार को मुद्दों पर घेरेगा और जिससे जवाब मांगेगा। और वहीं दूसरी ओर भाजपा पीएम मोदी भी इस बार अपनी मनमानी नहीं चला पाएंगे, क्योंकि इस बार ये एनडीए की खिचड़ी सरकार है, ना कि पिछले दो बार की तरह की भाजपा की फुल मेजोरिटी की सरकार है। इसमें एनडीए के अन्य दल चुप्पी साधे बैठे रहे थे, इसलिए इस बार संसद का ये पहला सत्र और बाकी अन्य सत्र भी काफी रोचक और खास रहने वाले हैं। ये पहला मौका होगा जब नरेंद्र मोदी के पास पूर्ण बहुमत नहीं होगा और वो बैसाखियों की सहयोगी सरकार का नेतृत्व करेंगे। भले वो गुजरात में उनके मुख्यमंत्री का कार्यकाल हो या फिर 10 साल के उनके प्रधानमंत्री का कार्यकाल हो, इस बार मजबूत विपक्ष भी मोदी की मुश्किलें बढ़ाएगा, क्योंकि मोदी के शासनकाल में पहली बार विपक्ष इतना मजबूत होगा। इसीलिए इस बार मोदी की मुश्किलें पूरे कार्यकाल के दौरान बढ़ी रहेंगी। संसद सत्र के पहले ही दिन मजबूत विपक्ष और गठबंधन की सरकार की मोदी की कमजोरी दोनों ही की झलक देखने को मिल गई और इस बात का भी अंदेशा लग गया था कि इस पूरे सत्र के दौरान विपक्ष मोदी की इस खिचड़ी सरकार पर हमलावर रहने वाला है और मोदी सरकार को घेरने के लिए तैयार है। संसद का पहला सत्र शुरू होने से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संसद के बाहर मीडिया को संबोधित करते हुए जो भाषण दिया, उसमें इस बार बैसाखियों के सहारे बनी सरकार का आभास दिखा। साथ ही सहयोगियों की ताकत कितनी जरूरी है, ये भी मोदी के भाषण में साफ दिखाई पड़ा। अपने भाषण के दौरान पीएम मोदी ने मोदी सरकार के अहंकार की जगह हमारी सरकार कहते हुए अपनी बात रखी। वहीं विपक्ष के लिए भी उस तरह की हीनता नहीं दिखा पाए जैसे पिछले दो कार्यकाल के दौरान दिखी थी। वहीं 18वीं लोकसभा के पहले सत्र की शुरुआत से पहले का पीएम मोदी का जो भाषण था वो तकरीबन 7 मिनट का था, जबकि इस बार का भाषण 2019 के भाषण से 2 गुना लंबा यानी कि 15 मिनट का हो गया। वहीं इस बार के भाषण में पीएम मोदी ने विपक्ष से सहयोग की अपेक्षा जताते हुए कहा कि देश की जनता विपक्ष से अच्छे कदमों की अपेक्षा रखती है। अब तक जो निराशा मिली है, शायद इस 18वीं लोकसभा में विपक्ष देश के सामान्य नागरिकों के विपक्ष के नाते उनकी भूमिका की अपेक्षा करता है।
लोकतंत्र की गरिमा बनाए रखने की अपेक्षा रखता है। मैं आशा करता हूं कि विपक्ष इसमें खरा उतरेगा। लोगों को अपेक्षा नहीं है कि नखरे होते रहें, ड्रामा होता रहे, डिस्टर्बेंस होता रहे। लोग सब्सटेंस चाहते हैं, स्लोगन नहीं चाहते हैं।
देश को एक अच्छे विपक्ष की आवश्यकता है, जिम्मेवार विपक्ष की आवश्यकता है और मुझे पक्का विश्वास है कि इस 18वीं लोकसभा में हमारे जो सांसद जीत करके आए हैं वो सामान्य मानवी की इन अपेक्षाओं को पूर्ण करने का प्रयास करेंगे,
पीएम मोदी के इस बार के भाषण में सहयोगियों की अहमियत और उनकी ताकत की भी झलक साफ दिखी, क्योंकि मोदी भी जानते हैं कि ये सहयोगियों के दम पर मिली सरकार है, इसीलिए उनका जिक्र बहुत ज्यादा आवश्यक है। सहयोगियों की सहमति का जिक्र करते हुए पीएम मोदी ने कहा कि सरकार चलाने के लिए बहुमत होता है, लेकिन देश चलाने के लिए सहमति की जरूरत होती है। इसीलिए हमारा प्रयास रहेगा कि हर किसी की सहमति के साथ लोगों की सेवा करें। हम सबको साथ लेकर संविधान की मर्यादाओं का पालन करते हुए निर्णयों को गति देना चाहते हैं।
क्योंकि हम मानते हैं कि सरकार चलाने के लिए बहुमत होता है, लेकिन देश चलाने के लिए सहमति बहुत जरूरी होती है और इसलिए हमारा निरंतर प्रयास रहेगा कि हर किसी की सहमति के साथ, हर किसी को साथ लेकर के मां भारती की सेवा करें।
पीएम मोदी के इस भाषण में विपक्ष की ताकत और सत्ता पक्ष की कमजोरी साफ दिखी। यही कारण है कि पीएम मोदी ने इस बात को दोहराया कि इस बार सरकार संविधान की मर्यादाओं में रहते हुए निर्णय लेगी। हालांकि ये देखने वाली बात होगी कि पीएम मोदी अपनी बात पर कितना ख्याल रखते हैं और संविधान की कितनी परवाह करते हैं। वहीं दूसरी ओर 18वीं लोकसभा के पहले सत्र के पहले ही दिन विपक्ष ने भी अपने इरादे और अपनी ताकत का एहसास करा दिया है। सत्र शुरू होने से पहले ही विपक्षी सांसदों ने संसद परिसर में संविधान की कॉपी हाथ में लेकर विरोध प्रदर्शन किया और नारेबाजी की। इस दौरान विपक्षी सांसदों ने नारे लगाए कि मोदी की तानाशाही नहीं चलेगी, हम संविधान की रक्षा करेंगे।
संविधान को रक्षा करो, करना बंद करो। संविधान की रक्षा कौन करेंगे? हम करेंगे, हम करेंगे। संविधान की रक्षा कौन करेंगे? हम करेंगे, हम करेंगे। तानाशाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। संविधान की रक्षा हम करेंगे, हम करेंगे, हम करेंगे। हमारी कॉन्स्टिट्यूशन लॉन्ग लिव, लॉन्ग लिव। कॉन्स्टिट्यूशन का तोड़ना बंद करो, कॉन्स्टिट्यूशन का तोड़ना बंद करो। नरेंद्र मोदी का तानाशाही नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। नरेंद्र मोदी का तानाशाही नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। नरेंद्र मोदी का तानाशाही नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। संविधान को बदलना बंद करो, बंद करो, बंद करो, बंद करो, बंद करो।
बंद करो, संविधान की अपमान करना बंद करो, बंद करो, बंद करो, संविधान की अपमान कर।
इस विरोध प्रदर्शन में कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष MallikarjunKharge, पूर्व अध्यक्ष SoniaGandhi और कांग्रेस सांसद RahulGandhi समेत कई विपक्षी सांसद व नेता मौजूद रहे।
बचाओ, तानाशाही बंद करो, बंद करो, बंद करो, यह दादागिरी बंद करो, संविधान को रक्षा करो, संविधान को रक्षा करो, संविधान को खत्म करना बंद करो, बचाओ, बचाओ, संविधान बचाओ, तानाशाही बंद करो, बंद करो, बंद करो, यह दादागिरी बंद करो, संविधान को रक्षा करो, संविधान को रक्षा करो।
इतना ही नहीं, संसद के अंदर प्रधानमंत्री मोदी जब लोकसभा सदस्य के रूप में शपथ लेने गए, उस वक्त कांग्रेस सांसद RahulGandhi ने उन्हें संविधान की कॉपी उठाकर दिखाई और विरोध जताया। वहीं कांग्रेस अध्यक्ष MallikarjunKharge और कांग्रेस सांसद RahulGandhi ने संविधान के मुद्दे को लेकर पीएम मोदी और उनकी सरकार पर निशाना साधा और कहा कि हम किसी भी कीमत में संविधान को खत्म नहीं होने देंगे। इस दौरान कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष MallikarjunKharge ने कहा कि नरेंद्र मोदी संविधान और लोकतांत्रिक मूल्यों को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। हम सभी नरेंद्र मोदी से कहना चाहते हैं कि आप संविधान के हिसाब से चलिए।
जनता हमारे साथ दी, लेकिन मोदी जी संविधान को तोड़ने की कोशिश किए, इसीलिए आज सभी पार्टी के नेता लोग एक होकर ये जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं और यहाँ पर जो गांधी स्टैचू थी और वहीं पर हम प्रोटेस्ट कर रहे हैं। नेहरू बाबा साहब अम्बेडकर की वहाँ थी और गांधी जी की यहाँ थी, यानी हर नॉर्म्स को, डेमोक्रेटिक नॉर्म्स को तोड़ रहे हैं। इसीलिए आज हम ये दिखाना चाहते हैं, भाई मोदी जी आप संविधान के तहत चलिए।
वहीं कांग्रेस सांसद और पार्टी के पूर्व अध्यक्ष RahulGandhi ने पीएम मोदी व गृह मंत्री अमित शाह पर निशाना साधते हुए कहा कि प्रधानमंत्री मोदी, अमित शाह जो आक्रामक संविधान पर कर रहे हैं वो हमारे लिए स्वीकार्य नहीं है और वो हम नहीं होने देंगे। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान के संविधान को कोई शक्ति नहीं छू सकती।
क्योंकि देखिए, जो आक्रमण प्रधानमंत्री जी अमित शाह जी कॉन्स्टिट्यूशन पर, संविधान पे कर रहे हैं, वो हमारे लिए एक्सेप्टेबल नहीं है, वो हम होने नहीं देंगे। इसीलिए हमने कॉन्स्टिट्यूशन ओथ लेते हुए हमने कॉन्स्टिट्यूशन पकड़ा था। धन्यवाद, thank you. हमारा संदेश जा रहा है, हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को कोई शक्ति नहीं छू सकती है। धन्यवाद।
ये देखिए।
वहीं दूसरी ओर विपक्ष नीट परीक्षा में हुई धांधली और पेपर लीक को लेकर भी मोदी सरकार पर लगातार हमलावर रही। इसकी एक झलक संसद के पहले सत्र के दौरान भी तब देखने को मिली जब शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान लोकसभा सदस्य के रूप में शपथ लेने के लिए पहुंचे। इस दौरान जैसे ही शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान उठे, वैसे ही विपक्ष की ओर से नीट नीट और शेम शेम की नारेबाजी होने लग गई और जब तक धर्मेंद्र प्रधान ने शपथ ली, विपक्ष लगातार नारेबाजी करता ही रहा। फिलहाल साफ है कि 18वीं लोकसभा के पहले सत्र के पहले दिन ही मजबूत विपक्ष ने अपने मजबूत इरादे जता दिए हैं। पहले दिन ही विपक्ष की आक्रामक रणनीति को देखकर एक बात तो साफ हो गई है कि ये पूरा सत्र पीएम मोदी की खिचड़ी सरकार के लिए चुनौतियों से भरा होने वाला है, क्योंकि विपक्ष सरकार को घेरने के लिए पूरी तरह से तैयार है और विपक्ष के पास महंगाई और पेपर लीक समेत कई मुद्दे भी हैं जिन पर मोदी की खिचड़ी सरकार पूरी तरह से सवालों के घेरे में है। वहीं संसद के पहले दिन संविधान की कॉपी लेकर विरोध करने से विपक्ष ने ये जाहिर कर दिया है कि संविधान की रक्षा का मुद्दा सिर्फ चुनाव भर का मुद्दा नहीं था, बल्कि विपक्ष आगे भी संविधान के मुद्दे पर पीएम मोदी और उनकी सरकार को घेरता रहेगा। फिलहाल देखना है कि विपक्ष इस बार कितनी मजबूती के साथ सरकार को घेरता है और सवाल करता है। इस खबर में फिलहाल बस इतना ही। ऐसे ही तमाम राजनीतिक खबरों के लिए बने रहें और देखते रहें 4PM। धन्यवाद।